अंधेर नगरी चौपट राजा, एकांकी हास्य नाटक। प्रतिध्वनि। मूर्खों के साथ रहोगे या बहस करोगे तो वे तुम्हें अपने ही स्तर तक गिरा देंगे। Greg King. दृश्य एक। एक समय की बात है, एक गुरु अपने दो शिष्यों के साथ अंधेर नगरी के बाजार से गुजर रहे थे। उनके शिष्यों का नाम था आनंदवर्धन और गोवर्धन। यह खाजा क्या भाव दिया है? टके का एक सेर। टके का एक सेर? हाँ हाँ महात्मा जी, यहाँ सब कुछ टके का सेर मिलता है। इस नगरी का नाम क्या है भाई? अंधेर नगरी। सुनकर गुरुजी का मुंह और आंखें आश्चर्य से फटे के फटे रह जाते हैं, किंतु चेलों के मुंह पर उत्सुकता और उल्लास उभर आता है। वे कुछ आगे बढ़ जाते हैं। क्यों भाई, पालक का क्या भाव है? टके का एक सेर महाराज, चाहे गोभी लो या बैंगन, सब कुछ टके सेर मिलेगा। हर मिठाई टके सेर और हर सब्जी भी टके सेर। यह कैसी अंधेर नगरी है? महाराज, दो चार सेर मिठाई ले आऊं? ठहर अभी। माताजी, इस नगरी का राजा कौन है? महाराज, इस नगरी का नाम है अंधेर नगरी और यहाँ का राजा चौपट राजा कहलाता है। यहाँ यह बात प्रसिद्ध है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। बेटा चलो यहाँ से, यहाँ कुछ देर ठहरना भी खतरे से खाली नहीं है। गुरुजी चेलों का हाथ पकड़कर चलने के लिए जिद करते हैं। चेले अपना हाथ छुड़ा लेते हैं। महाराज, यहाँ कष्ट ही क्या है, हर चीज यहाँ सस्ती है। हम अभी यहाँ से नहीं जाना चाहते। गुरुजी, मैं तो आपको भी सलाह देता हूँ कि यहाँ से बढ़िया स्थान कहीं भी नहीं है। वाह, टका सेर भाजी टका सेर खाजा। ठीक है बेटा, किंतु मैं तो अब चलूंगा। भगवान तुम दोनों का कल्याण करे। यदि